लाख रुपे की तन्खा है मेरी, फिर भी तेवारों पर मा देती है कुछ पैसे, तुम ही बताओ उसके इस निश्चल प्रेम को, शब्दों के जंजीरों में बांधू मैं कैसे, कितनी भी कोशिश मैं कर लूँ, मैं ये लिखाई सीख नहीं सकता, हाँ, कलम कमजोर है मेरा, वो प्रेम परकविताएं लिख नहीं सकता, पिता धीर गंभीर रहते हैं स्वभाव से, और प्रेम प्रदर्शन में भी काफी कच्चे हैं, पर क्या उनके मूख प्रेम को मेरे व्यर्थ शब्द चाहिए, जिनकी वाट्सअब डीपी में भी वो नहीं, उनके बच्चे हैं, पिता का प्रेम भगवान है, जो है तो पर दिख नहीं सकता, हाँ मेरा कलम कमजोर है, मैं प्रेम पर कविताएं लिख नहीं सकता, मेरा पसंदिदा शहर, कहानिया, कपड़े, रंग, वगएरा वगएरा, याद रखना तो आम बात है, पर क्या मैं लिखों उस लड़की के प्रेम पर, जिसको मेरे ही नहीं, मेरे दोस्तों के भी पसंद सारे याद हैं, कोई भी शिंगार रसका काव्य, कोई भी शिंगार रसका काव्य, उसके प्रेम के आगे टिक नहीं सकता, हाँ, मेरा कलम कमजोर है, मैं प्रेम पर कविताएं लिख नहीं सकता, भगवान भी तो निश्चल प्रेम करते हैं ना, क्यूंकि मैंने उन्हें मुर्तियों और चादरों में ढलते देखा है, और उकात नहीं मेरी की लिख दू कुछ मालक्षमी के प्रेम पर दीवाली पर गरीबों की दुकानों में उन्हें मुर्तिय अचाधर खरी दे जा सकते हैं, मुर्तिया चादर खरीदे जा सकते हैं, जगत जन्नी का प्रेम विक नहीं सकता, हाँ मेरा कलम कमजोर है, मैं प्रेम पर कविताएं लिख नहीं सकता। और प्रेम आकाश की शूती ठंडी हिमालय की चोटियां है, जिन पर चढ़ाई तो कर सकते हैं, पर उन्हें लांग नहीं सकते। प्रेम श्वेत है, प्रेम शांत है, प्रेम शाश्वत है, जो कभी मिट नहीं सकता, हाँ मेरा कलम कमजोर है, मैं प्रेम परकविताएं लिख नहीं सकता, मैं प्रेम परकविताएं लिख नहीं सकता, मैं प्रेम परकविताएं लिख नहीं सकता, मैं प्रेम परकविताएं लिख झाल झाल